EPS 95 Pensioners का बड़ा करिश्मा, एक झटके में बड़ी पेंशन, कर्मचारियों की मन्नत हुई पूरी। EPS 95 Pensioners. जानकारी के अनुसार EPFO की कर्मचारी पेंशन योजना EmployeesPensionScheme के अंतर्गत आने वाले सभी पेंशन भोगियों की न्यूनतम पेंशन सात हजार पाँच सौ रुपये प्रति माह करने की डिमांड को लेकर सभी पेंशन भोगी राष्ट्रीय राजधानी में भूख हड़ताल पर बैठने वाले हैं। EPS पेंशन, Pension Fund के अंतर्गत वर्तमान समय में सभी पेंशन भोगियों के लिए एक हजार रुपये न्यूनतम मासिक पेंशन निर्धारित की गई है और यह व्यवस्था वर्ष 2014 में सितंबर के महीने में जारी की गई थी। EmployeesPensionScheme राष्ट्रीय संघर्ष समिति का बयान। जानकारी के अनुसार पता चला है कि सभी कर्मचारी पेंशन योजना EmployeesPensionScheme राष्ट्रीय संघर्ष समिति एनएसी अपनी मांगों को पूरा करने के लिए जंतर मंतर पर भूख हड़ताल करने का प्रस्ताव रखा है। इस नए प्रस्ताव के अंतर्गत EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति औद्योगिक, सार्वजनिक, सहकारी, निजी क्षेत्रों के सेवानिवृत्त कर्मचारियों का प्रतिनिधित्व करने की भी अनूठी बात कही है। इसके अतिरिक्त ऐसे नागरिक जिनके द्वारा EPS pension, pension fund, pensioners प्राप्त की जा रही है, उन सभी को राष्ट्र के विकास हेतु अपनी सेवा समर्पित करने के समर्थन में अधिक विपत्तियों का सामना करना पड़ रहा है। कम EPS pension fund से परेशान है पेंशनर्स। इसके अतिरिक्त पेंशन कमांडर एनएसी के अध्यक्ष अशोक राउत सेवानिवृत्त के द्वारा बताया गया है कि वर्तमान समय में कम पेंशन के चलते EPS पेंशन, Pension Fund में पेंशनर्स अपने जीवन को बहुत ही निष्पक्ष और आर्थिक रूप से कठिनाइयों के साथ व्यतीत कर रहे हैं। देखा जाए तो परिवार और समाज के बीच उनका सम्मान निरंतर घटता जा रहा है। ऐसी स्थिति में उन्होंने भूख हड़ताल के लिए समर्थन किया है और एकत्र पेंशनर्स को जताने के लिए नया प्रस्ताव रखा है। मिनिमम पेंशन में बढ़ोतरी के लिए EPS 95 Pensioners का दाव। इस समय पर EPS पेंशन, Pension Fund के अंतर्गत सभी लाभार्थी पेंशनर्स को हर महीने सात हजार पाँच सौ रुपये पेंशन देने की डिमांड को जल्द से जल्द पूर्ण करने के लिए एवं महंगाई भत्ते में मिलने वाली राहत को सुनिश्चित करवाने के लिए सभी पेंशनर्स हड़ताल करने वाले हैं। साथ ही नई डिमांड के अनुसार उन्हें मुफ्त चिकित्सा की भी सुविधा उपलब्ध करवानी चाहिए।
EPS पेंशन pension fund राष्ट्रीय संघर्ष समिति के द्वारा जानकारी में प्रस्तुत किया गया है कि जीवन भर pension Fund में पैसा जमा करने के पश्चात भी सभी लाभार्थियों को केवल एक हजार एक सौ इकहत्तर रुपये ही पेंशन मिलती का लाभ दिया जा रहा है, जो कि उनके जीवन जीने के लिए पर्याप्त नहीं है। उन्हें सात हजार पाँच सौ रुपये और महंगाई भत्ता मिले, इसके पश्चात ही वे सम्मान के साथ अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। इस स्थिति पर पेंशनर्स के जीवन साथी और पेंशनर्स को निशुल्क चिकित्सा उपचार और सात हजार पाँच सौ रुपये मासिक पेंशन देने की डिमांड कर रहे हैं। Employees PensionScheme में ऐसे जमा होता फंड। इसके अतिरिक्त मुख्यतः नागरिकों के घोषणा में पाया गया है कि पचानवे के तहत आने वाले कर्मचारियों के मूल वेतन का 12 फीसदी हिस्सा प्रोविडेंट फंड के अंतर्गत जाता है और नियुक्ति के पश्चात 12 फीसदी हिस्से में से आठ दशमलव तीन तीन फीसदी हिस्सा EPS पेंशन pension fund में उपलब्ध करवाया जाता है। हालांकि सभी सरकारी कर्मचारियों की पेंशन में एक दशमलव एक छह प्रतिशत का योगदान किया जाता है। EPFO ने कर्मचारियों के लिए जारी की चेतावनी, यूएएन और पासवर्ड चोरी होने से बचाने के लिए अपनाएं ये पांच उपाय। EPFO ने यूएएन और पासवर्ड सुरक्षा के लिए चेतावनी जारी की है, जिसमें साइबर धोखाधड़ी से बचने के लिए विशेष उपायों की सिफारिश की गई है। ये सिफारिशें उपयोगकर्ताओं को उनके वित्तीय और निजी डेटा की सुरक्षा में मदद करेंगी। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO, जो भारत सरकार के श्रम मंत्रालय के अधीन काम करता है, ने हाल ही में अपने सदस्यों को एक महत्वपूर्ण चेतावनी जारी की है। यह चेतावनी उनके यूएएन, यूनिवर्सल अकाउंट नंबर और पासवर्ड की सुरक्षा से संबंधित है। जैसा कि EPFO की वेबसाइट पर दर्शाया गया है, एक पॉपअप संदेश सभी विजिटर्स को इस बारे में सावधान करता है कि किस प्रकार उनकी निजी जानकारी का दुरुपयोग हो सकता है। यूएएन नंबर और पासवर्ड से साइबर फ्रॉड। साइबर धोखाधड़ी का खतरा यूएएन नंबर और पासवर्ड से जुड़ा हो सकता है। आपका यूएएन नंबर और पासवर्ड आपके EPF खाते की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है और इनके दुरुपयोग से धोखाधड़ी हो सकती है। इसलिए यूएएन और पासवर्ड की सुरक्षा के लिए विशेष उपाय अपनाना जरूरी है। यह सुनिश्चित करें कि EPF खाते तक पहुंचने के लिए केवल व्यक्तिगत और सुरक्षित उपकरणों का उपयोग करें।
धोखाधड़ी से बचने के लिए अपने ये पांच तरीके। एंटीवायरस एंटीमैलवेयर स्थापित करना, यह सुनिश्चित करने के लिए कि आपका कंप्यूटर, लैपटॉप या स्मार्टफोन सुरक्षित रहे, लाइसेंस प्राप्त एंटीवायरस या एंटीमैलवेयर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करें। सिस्टम को अपडेटेड रखें। अपने सिस्टम को नियमित रूप से अपडेट और पैच करें ताकि सुरक्षा में कोई कमी न रहे। जटिल पासवर्ड का प्रयोग करें। पासवर्ड में अक्षर, अंक और विशेष चरित्रों का मिश्रण होना चाहिए। पासवर्ड में कम से कम आठ और अधिकतम 25 अक्षर होने चाहिए। ओटीपी साझा न करें। अपने ओटीपी को किसी के साथ भूल कर भी साझा न करें। संदिग्ध मेल या लिंक पर क्लिक। कभी भी संदिग्ध मेल या लिंक पर क्लिक करने से बचें क्योंकि इससे आपकी प्राइवेट जानकारी चोरी हो सकती है। निष्कर्ष। EPFO द्वारा जारी यह चेतावनी न केवल उनकी प्रतिबद्धता को दर्शाती है कि वे अपने सदस्यों की वित्तीय और सामाजिक सुरक्षा को कितना महत्व देते हैं, बल्कि यह भी बताती है कि तकनीकी युग में सुरक्षा के प्रति सचेत रहना कितना जरूरी है। EPFO मेंबर PensionBenefits, जानें कितनी पेंशन मिलेगी आपको। EPFO पेंशन योजना के तहत सदस्य अट्ठावन वर्ष की आयु और 10 वर्षों की अंशदायी सदस्यता पूरी करने पर पेंशन के हकदार बन जाते हैं। यदि सदस्य 50 वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होता है तो वह घटी दरों पर पेंशन ले सकता है। पेंशन की गणना पेंशन योग्य सेवा और औसत वेतन के आधार पर होती है। अधिक जानकारी के लिए www.epfindia.gov.in पर जाएं। नमस्कार, आज हम आपके लिए लाए हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी जिससे आप अपने भविष्य को सुरक्षित कर सकते हैं। EPFO कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने अपनी कर्मचारी पेंशन योजना को 16 नवंबर 1995 से लागू किया। यह योजना 1971 की परिवार पेंशन योजना का स्थान लेती है, जिसमें सिर्फ सदस्य की मृत्यु के बाद ही परिवार को पेंशन मिलती थी। लेकिन नई योजना के तहत अब सदस्य खुद भी पेंशन पाने के हकदार होते हैं। चलिए विस्तार से जानते हैं इस योजना के बारे में। पेंशन योजना के प्रावधान। EPFO की कर्मचारी पेंशन योजना के अंतर्गत सदस्य को पेंशन पाने के लिए कुछ शर्तें पूरी करनी होती हैं। दस वर्षों की अंशदायी सदस्यता। एक सदस्य को पेंशन का हकदार बनने के लिए न्यूनतम दस वर्षों तक अंशदान करना होता है। अट्ठावन वर्ष की आयु। सदस्य अट्ठावन वर्ष की आयु पूरी करने पर पेंशन ले सकता है, चाहे वह सेवा में हो या न हो। पचास वर्ष की आयु में पेंशन।
यदि कोई सदस्य 50 वर्ष की आयु पूरी करने के बाद नौकरी छोड़ता है तो वह भी पेंशन का हकदार होता है, लेकिन इस स्थिति में पेंशन की दरें कम होती हैं। 50 वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होने पर पेंशन में 4% प्रतिवर्ष की दर से कमी की जाएगी। पेंशन की गणना कैसे होती है? पेंशन की गणना दो मुख्य आधारों पर होती है। पेंशन योग्य सेवा, जितने वर्षों तक सदस्य ने पेंशन फंड में अंशदान किया है। सेवानिवृत्ति से पूर्व के 60 माह का औसत वेतन। कितनी पेंशन मिलेगी आपको जानें। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपको कितनी पेंशन मिलेगी तो आप हमारी वेबसाइट www.epfindia.gov.in पर जाकर ऑनलाइन सर्विसेज बॉक्स में उपलब्ध EDLI पेंशन कैलकुलेटर का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ आप अपना विवरण दर्ज करके अपनी पेंशन की सही राशि का अनुमान लगा सकते हैं। विशेष बोनस। यदि किसी सदस्य की पेंशन योग्य सेवा 20 वर्ष या उससे अधिक है तो उसे दो वर्षों का बोनस भी दिया जाता है। घटी दरों पर पेंशन। सामान्यतः अट्ठावन वर्ष की आयु पर सदस्यों को पेंशन दी जाती है, किंतु यदि कोई सदस्य 50 वर्ष की आयु पूरी करने के बाद और अट्ठावन वर्ष की आयु पूरी करने से पहले रिटायर हो जाता है तो उसे घटी दरों पर पेंशन दी जाएगी। पेंशन को स्थगित करना। सदस्य यदि अट्ठावन वर्ष के बाद 60 वर्ष की आयु तक पेंशन को स्थगित करता है तो उसे उनसठ वर्ष की आयु पर 4% और 60 वर्ष की आयु पर 8% की वृद्धि के साथ पेंशन मिलेगी। पेंशन फंड में अंशदान जारी रखना। यदि 10 वर्षों की पेंशन योग्य सेवा पूरी हो चुकी हो और सदस्य अट्ठावन वर्ष के बाद भी नौकरी में है तो वह 60 वर्ष की आयु तक पेंशन फंड में अंशदान जारी रख सकता है। इससे उसकी पेंशन की गणना में अट्ठावन वर्ष के बाद की सेवा और वेतन भी शामिल होंगे, जिससे अधिक पेंशन मिलेगी। तो यह थी जानकारी EPFO पेंशन योजना के बारे में। आशा है आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी। इस तरह की और जानकारी के लिए जुड़े रहें।